दोस्तों फॉरेक्स में प्रॉप फर्म इंडस्ट्री में क्या चल रहा है आपको पता होगा। सभी प्रॉप फर्म्स मेटा ट्रेडर को छोड़ के C-Trader, डी एक्स ट्रेड पे मूव हो रही हैं। सो इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे आप C-Trader फ़ोन में यूज़ कर सकते हो, कैसे उस पर आपको ट्रेड प्लेस करनी है, कैसे उस पर आपको लॉगिन करना है, कैसे उस पर अकाउंट बनाना है, कैसे आपको उसमें पूरी अपनी ट्रेडिंग हिस्ट्री मैनेज करनी है, कैसे ए टू जेड पूरा ट्यूटोरियल हम C-Trader के बारे में देखने वाले हैं। अगर आप भी प्रॉप फर्म पे ट्रेड करते हो या किसी ब्रोकर पे ट्रेड करते हो और आपको जानना है कैसे आप मेटा ट्रेडर के अलावा C-Trader पे आप ट्रेड कर सकते हो, तो इस वीडियो में सब कुछ आपका डाउट कवर होने वाले हैं। सो मेक श्योर वीडियो को पूरा देखिए। स्टार्ट करेंगे हम पहले लॉगिन कैसे करना है, वहाँ पे अपने वॉच लिस्ट कैसे बनानी है, एंट्री कैसे करनी है, स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, टेक प्रॉफिट कैसे लगाना है, हिस्ट्री कहाँ पे दिखेगी, ए टू जेड। चलेंगे अभी फोन की स्क्रीन पे, वहाँ पे हम देखेंगे ए टू जेड सारी डिटेल्स इसकी। तो दोस्तों C-Trader लॉगिन करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, C-Trader पे आपको अकाउंट कैसे क्रिएट करना है। जैसे आपका अकाउंट बनता था M T four, M T five पे, आप उस पर पहले अपना सर्वर ढूंढते थे, फिर उस सर्वर के बाद में आप अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के उस पर भी लॉगिन करते थे। बट C-Trader पे ऐसा नहीं है। जैसे आप मेटा ट्रेडर में एक अकाउंट से तीन चार पांच अकाउंट पे स्विच हो जाते थे, एक साथ आप मल्टीपल अकाउंट खोल लेते थे मैनेज अकाउंट पे जाके, बट यहाँ पे नहीं है। C-Trader पे एक बारी में आप एक ही अकाउंट ओपन कर सकते हो। अभी हम चलते हैं स्क्रीन पे, आपको जो अकाउंट मिलेगा ब्रोकर की साइड से, प्रॉप फर्म की साइड से जो लॉगिन आईडी पासवर्ड मिलेंगे, उस ही लॉगिन आईडी पासवर्ड से आपको C-Trader पर लॉगिन करना है, या फिर आप अपने उस सेम ईमेल आईडी से लॉगिन कर सकते हो। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है कि आप चाहो तो अपने ईमेल आईडी से लॉगिन कर लो, बट हमें ज़्यादा ईजी रहता है, हमने हमेशा लॉगिन आईडी से लॉगिन करा है तो आप उससे कर सकते हो। अभी हम आते हैं देखो स्क्रीन पे, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैंने अपने ईमेल आईडी डाली है info at the rate steptraders dot com. मैं इस ईमेल आईडी से यहाँ पे लॉगिन कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे पासवर्ड डालता हूँ अपना, मैंने पासवर्ड डाल दिया यहाँ पे, और ये वही पासवर्ड है जिससे मैंने अपना डेमो अकाउंट बनाया है। मैंने यहाँ पे लॉगिन करा, मेरा लॉगिन हो जाएगा। जैसे वहाँ पे हम मेटा ट्रेडर पे सर्वर पर ढूंढते थे, डेमो है रियल है, वहाँ पे हम सर्वर ढूंढते थे X N X dot com या फिर X M global live account six या फिर थिंग्स मार्केट या फिर एट कैप, इस तरह का। बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं, यहाँ पे आपको लॉगिन करोगे डायरेक्टली बिना किसी सर्वर के अपने लॉगिन आईडी पासवर्ड से। जैसे आप लॉगिन करोगे आपको नीचे तीन ऑप्शंस मिलेंगे, ट्रेड, बायोटर और डिपॉजिट। इस पे क्वेश्चन जाना, डिपॉजिट पे आपको यहाँ पे बैलेंस दिख जाएगा, आपने कितना डिपॉजिट करा था। यहाँ पे मैंने पचास हज़ार डॉलर का डेमो अकाउंट बनाया था जस्ट आपको दिखाने के लिए, और विड्रॉल अगर आप करोगे तो यहाँ पे आपको विड्रॉल दिख जाएगा। हम सबसे पहले आते हैं ट्रेड्स पे। सबसे पहले यहाँ पे हमारी वॉच लिस्ट है, जैसे हमारी मेटा ट्रेडर पे सबसे पहले हमारी वॉच लिस्ट खुलती है, सिमिलर यहाँ पे हमारी वॉच लिस्ट है, क्या प्राइस उसका चल रहा है वो दिखा देगा। अगर यहाँ पे हमारा कोई पेयर इंक्लूड नहीं है तो हम यहाँ पे प्लस पर साइन पे जाके हम यहाँ पे उसे ऐड कर सकते हैं। अब हम चलते हैं, हमें अगर कोई नई ट्रेड लेनी है तो हमें कैसे जाना होगा। सो उसके लिए आप पोजीशन पे जा सकते हो, ऑर्डर्स पे जा सकते हो, कहीं भी जाओ आपको नीचे यहाँ पे एक ब्लू कलर में न्यू ऑर्डर नाम से एक टैब दिख रहा होगा, आपको उस न्यू ऑर्डर पे जाना है, वहां पे जाके आपकी नई ट्रेड ओपन होगी। उसके बाद आपको अपना सेलेक्ट करना पेयर कौन से इंस्ट्रूमेंट में आपको ट्रेड करनी है, गोल्ड में, यूरो यूएसडी में, ऑयल में, यूएसडी जेपीवाई में, किसमें। हम आते हैं यहाँ पे सिंबल में, हम सिंबल सपोज करो गोल्ड चूज करते हैं, एक्स यूएसडी मैंने चूज कर लिया।
बाय करना है, सेल करना है। मैंने सपोज करो मुझे सेल करना है, मुझे कितना लॉट लेना है, मैं यहाँ पे लॉट लिखूंगा। सपोज करो मुझे वन पॉइंट डबल जीरो लॉट मुझे लेना है। एंट्री प्राइस किस प्राइस पे मुझे करना है, अभी वो करना है मुझे या फिर कब करना है, और उसके साथ मुझे टेक प्रॉफिट क्या लगाना है, स्टॉप लॉस क्या लगाना है। जब मैं इन चेक बॉक्स को चेक करूंगा तब जाके मेरा वहाँ पे लगाने का ऑप्शन खुलेगा। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लगा दिया अपना गोल्ड का, मैंने बाय से लगा दिया, लॉट लिख दिया, एंट्री प्राइस मैंने वहाँ पे लिख दिया। फिर उसके बाद में एक्सपायरी वाली चीज़ को अभी आप छोड़ दो, एक्सपायरी वाली चीज़ हमारे लिए यहाँ पे नहीं है। अभी पहले आप इससे बेसिक चीज़ से फैमिलियर हुई है। C-Trader में काफ़ी सारी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, एडवांस चीज़ें हैं। अभी आप पहले नॉर्मल फैमिलियर होइए जो बेसिक चीज़ें आपकी एम टी फोर फाइव के हैं, उसके बाद में आप इसे खुद एक्सप्लोर करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। रेस्ट अगर आपके डाउट बचते हैं तो आप मुझे नीचे कॉमेंट कर देना, मैं इन बेसिक से अलावा एडवांस चीज़ों की भी आपको एक और वीडियो बना के दिखा दूंगा। अब टेक प्रॉफिट पे आप चेक करोगे, यहाँ पे आप अपने टीपे लगा सकते हो, आप ऐसा लगा सकते हो और फिर इसके बाद अपनी ट्रेड क्लोज कर सकते हो। मुझे अभी नहीं लगाने हैं तो मैं यहाँ पे सिंपल अपनी ट्रेड्स को यहाँ पे मैनेज करता हूँ। डिस्टेंस मेरा इतना है, थर्टी सिक्स में अगर इसे लेता हूँ, ओके, तो मैंने यहाँ पे लग गया मेरा पेंडिंग ऑर्डर मेरा यहाँ पे लग जाएगा। अगर मेरा पेंडिंग ऑर्डर मुझे नहीं लगाना, let's say five, let's say five point five में यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है। तो मैंने प्लेस ऑर्डर कर दिया, मेरी अभी लिमिट ऑर्डर यहाँ पे लग चुका है। अभी मेरा ऑर्डर है पेंडिंग है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात देखना, एक्स यू एस टी एरो और जो लॉट लिखा है, डिस्टेंस लिखा है, उस पर क्लिक करना है, क्रॉस पे क्लिक नहीं करना। अगर आप क्रॉस पे क्लिक करोगे आपकी ट्रेड यहाँ पे ऑर्डर ही हमारे डिलीट हो जाएगा, ऑर्डर इसमें नहीं दिखेगा। तो आपको यहाँ पे बीच में जो बड़ी बड़ी लाइन है, इस लाइन पे आपको कहीं भी क्लिक कर देना है। इस पे हमारा ऑर्डर खुल जाएगा, जो हमारी ऑर्डर्स की डिटेल्स हैं। अगर हमारा कोई एस एल टी पी है तो हमारा वो भी दिख जाएगा। हमारा ऑर्डर फिलअप हो चुका, हमारी ट्रेड्स स्टार्ट हो चुकी और आप देखो स्टार्ट होते हैं मैंने मुझे अब यहाँ पे थर्टी थ्री डॉलर का लॉस हो रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ स्प्रेड. तो यहाँ पे मेरा ट्रेड खुल गई, ट्रेड मैंने यहाँ पे मैंने क्लिक करा, ट्रेड मेरे खुल गई। फिर आता है मेरा प्रोजेक्ट या फिर चार्ट। प्रोजेक्ट में मैंने लगाया, सपोज करो मुझे अपना टीपी लगाना है, टीपी लगाता हूँ मैं अपना कहाँ पे दो हज़ार रुपये मैं अपना अगर टीपी लगा देता हूँ, दो हज़ार रुपये मैंने अपना टीपी लगा दिया, तो मुझे दिखा रहा है सेवन पॉइंट वन परसेंट का मुझे ग्रॉस गेन होगा। एस्टिमेटेड डिस्टेंस है मेरा थ्री फिफ्टी नाइन का। सो ये चीज़ें हमें एम टी फोर फाइव में नहीं दिखाते, हमारी एडवांस चीज़ें हैं, डीप डाइव डिटेल एनालिटिक्स दिखाते हैं यहाँ पे। ऐसे अगर मैं स्टॉप लॉस लगाना, सपोज करो मैं एक रैंडम लगाता हूँ कहाँ पे टू जीरो फोर जीरो पे मैं स्टॉप लॉस लगाता हूँ, तो मुझे दिखा रहा है स्टॉप लॉस से मुझे फोर्टी फाइव परसेंट का लॉस होगा और वहीं पे टीपी पे मुझे फोर्टी फाइव पिप्स का मेरा लॉस होगा, फोर्टी सिक्स पिप्स का। और टीपी अगर मेरा होता तो थ्री फिफ्टी फाइव पिप्स का मेरा टीपी है। मैंने कर दिया मॉडि मॉडिफिकेशन, तो मेरा ट्रेड में मॉडिफाई हो गया, एस एल टी पी यहाँ पे लग गया। आगे आता हूँ मैं, यहाँ पे कुछ नहीं है, सिंपल अगर मैं इसे क्रॉस चेक करता हूँ, दोबारा यहाँ पे आया मैं, प्रोजेक्शन पे आया, मैंने देख लिया टीपी मेरा एसएल यहाँ पे लगा हुआ है। सिमिलर इस तरह से मैं यहाँ पे सब चीज़ की देख सकता हूँ। चार्ट्स को मैं यहाँ पे देख लूँगा, जैसे चार्ट वहाँ पे दिखता है सिमिलर चार्ट यहाँ पे, यहाँ पे आप उसका टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हो, जो एच वन दिखा रहा है, एच वन के अलावा यहाँ पे फिफ्टीन मिनट्स, इस तरह से आप यहाँ पे फुल स्क्रीन पे या फिर कम स्क्रीन पे आपको देखना है, इस सब चीज़ें आप इसमें यहाँ पे देख सकते हो। बैक जाना है, बैक चले जाओ। ये हो गया हमारे पोजीशन जो हमारी रनिंग ट्रेड होंगी। ऑर्डर्स में आएंगे हमारे पेंडिंग ऑर्डर्स जो होते हैं हमारे लिमिट ऑर्डर्स। लिमिट ऑर्डर्स कैसे लगते हैं एम टी फोर फाइव पे, उसके लिए मैंने पहले वीडियो बना रखी है, अगर आपने नहीं, नहीं देखी तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन में दे दूंगा। इसलिए मैंने पहले एम टी फोर फाइव के बनाई थी, काफ़ी लोगों ने बोला था कि सर एम टी फोर फाइव तो अब पुराना हो गया, अब C-Trader पे बनाओ, उस पर क्यों बना रहे हो दोस्त? पहले बेसिक जरूरी है। अगर बेसिक नहीं देखोगे तो एडवांस लेवल आप देख लोगे उसका मज़ा नहीं आएगा, सीखोगे नहीं, डाउट्स आ जाएंगे। इसलिए अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो वाले पहले वीडियो देख के आओ, उसके बाद इस वीडियो में आओ। एंड इसके बाद अगर आपको डी एक्स ट्रेड की भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता दो, मैं ट्राई करूंगा उसका ही पूरा आपको एक बता दूं कैसे उस पर आपको ट्रेड लगानी, कैसे उस पर आपको लॉगिन करना है, कैसे आपको उसे मैनेज करना है। बट उसके लिए आपने अगर अकाउंट अब सब्सक्राइब नहीं करा, अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। अब पोजीशंस में मैंने बताया तो जो आपकी रनिंग ट्रेड्स होती हैं वो दिखेगा, ऑर्डर्स में आपको दिखाएगा जो हमारे पेंडिंग ऑर्डर्स हैं। प्राइस अलर्ट्स, अगर आपने किसी अलर्ट लगा रखा है कि जब प्राइस हमारा आएगा तो वहाँ पे हमारा दिखा देगा अलर्ट। हिस्ट्री, जो हमने ट्रेड्स पहले करी हैं उसकी हमारी हिस्ट्री दिखाएगा। जैसे हमारा एम टी फोर फाइव पे फोर्थ टैब था, अगर आपको याद हो, पहला टैब हमारा वॉच लिस्ट का था, सेकंड टैब हमारा चार्ट्स का था, थर्ड टैब हमारी ट्रेड्स का था, फोर्थ टैब हमारी हिस्ट्री का था। सिमिलर यहाँ पे हमारी हिस्ट्री दिखाएगा, जो भी हमारी ट्रेड्स हैं उन सब की हमारी हिस्ट्री दिखाएगा। ट्रांजेक्शन्स, वही डिपॉजिट एंड विड्रॉल। वापस आते हैं हम अगर पोजीशन पे, हमारी देखो अभी ट्रेड चल रही है गोल्ड की, एक का लॉट है, सिक्सटी टू डॉलर का हमारा लॉस है। अगर मैं क्रॉस पे क्लिक करता हूँ हमारी ट्रेड हो जाएगी बंद, क्लोज। सपोज लेट से मैंने यहाँ पे क्रॉस पे क्लिक कर दिया, नीचे आप देखो एक order filled, your request to close position one point one lot of X was executed, हमारी ट्रेड हो गई क्लोज्ड। हम आते हैं हिस्ट्री पे, यहाँ पे आप देखोगे मेरी X U S D one point double zero lot, forty one dollar का मेरा लॉस और मेरी ट्रेड हो गई यहाँ पे क्लोज्ड। इस तरह से यहाँ पे हिस्ट्री दिखाएगा। तो ये तो हमारी ट्रेडिंग कैसे करनी है, ऊपर दिखा रहा है आपको डेमो अकाउंट है मेरा और अकाउंट नंबर दिखा रहा है। यहाँ पे है मेरा पेपर स्टोन ब्रोकर का। अगर आपको इसका एक्सपीरियंस करना है तो पेपर स्टोन ब्रोकर आपको डेमो अकाउंट देता है C-Trader का ऑप्शन, जैसे हमारा एक्स एन एक्स या एक्स एम अभी C-Trader नहीं प्रोवाइड करते हैं, बट पेपर स्टोन एक ऐसा ब्रोकर है जो आपको C-Trader से फैमिलियर करवा देगा। आप डेमो अकाउंट बना के यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। आप अगर लाइव अकाउंट में, अगर फंडिंग अकाउंट आने से पहले आप एक एक्सपीरियंस लेना चाहते हो तो आप यहाँ पे आके कर सकते हो। इसके बाद हम यहाँ पे आएंगे हैमबर्गर पे, जिसे तीन लाइन बोलते हैं हम, हैमबर्गर इसका टेक्निकल वर्ड है। यहाँ पे आएंगे हम डिपॉजिट विड्रॉल बता दिया, हम सबको नाम से पता है। क्रिएट न्यू ऑर्डर, यहाँ पे आके भी आप अपने नए ट्रेड्स ओपन कर सकते हो जिस भी आपको पेयर में चाहिए। फिर उसके अलावा अगर उसके नीचे आते हैं क्रिएट प्राइस अलर्ट, वही है कि प्राइस जिस पे लेवल पे आएगा आपको अलर्ट आ जाएगा, या फिर बाकी सब चीज़ें आप यहाँ पे एक्सप्लोर करो आपको पता लग जाएगा। अब अगर आपके पास मल्टीपल अकाउंट्स हैं, चाहे ब्रोकर के हों, चाहे फंडिंग फर्म्स के हों, चाहे कैसे भी हों, वहाँ पे आप मैनेज अकाउंट पे जाते थे और आप एक से दूसरे अकाउंट में बाय डिफॉल्ट लॉगिन कर लेते थे, बार बार आपको पासवर्ड नहीं डालना पड़ता था। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे आप एक बारी में खाली एक ही अकाउंट पे आप ट्रेड कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे जाओगे आपको पहले साइन आउट करना पड़ेगा, सबसे नीचे आप देखिए साइन आउट का ऑप्शन है, जब साइन आउट कर दोगे तभी आप यहाँ पे अपने फिर दूसरे ईमेल आईडी डाल सकते हो। दूस-, अगर आपका सेम ईमेल आईडी भी है तो आपको वहाँ पे दोबारा मल्टीपल लॉगिन करने पड़ेंगे। यहाँ पे ऐसा ऑप्शन नहीं कि आप मल्टीपल अकाउंट्स एक बार में मैनेज कर लो। तो यहाँ पे मैं अपना अकाउंट वही वाला सेम दोबारा लॉगिन करता हूँ। तो मैं यहाँ पे लॉगिन करता हूँ पासवर्ड डाल के, सिमिलर जो मैंने स्टार्टिंग बताया था कनेक्टिंग होकर मेरे यहाँ पे अकाउंट खुल गया है। सबसे पहली बात यहाँ से हम देख सकते हैं हमारी क्या लेवरेज है, कितना मेरा अकाउंट नंबर है, कितना मेरा अकाउंट बैलेंस है, डेमो है, रियल है। यहाँ से आगे मैं पोजीशंस पे आऊँगा, यहाँ से हमारा ईजिली सब कुछ ए टू जेड पता लग जाएगा, हम यहाँ पे ईजिली ट्रेड कर सकते हैं। सो उम्मीद है पता लगा होगा आपको कैसे C-Trader पे आपको फ़ोन पे ट्रेड करनी है। इसके अलावा अगर आपको सीखना है कैसे आप C-Trader पे पीसी वर्जन में लैपटॉप में कर सकते हैं, या फिर डी एक्स ट्रेड का भी अगर आपको ट्यूटोरियल चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट कर दो, मैं ट्राई करूंगा इस पर एक डिटेल वीडियो बनाने की।
C-Trader ऑलमोस्ट सभी प्रॉप फर्म आपको आने वाले टाइम में दे देंगी। अभी हमारे टीएफटी दे रहा है और कुछ ब्रोकर्स दे रहे हैं, पेपर स्टोन उनमें से एक है। अगर आपको कुछ भी डाउट है नीचे कमेंट करके बता दो, मैं ट्राई करूँगा एक और डिटेल वीडियो बनाने का अगर आपको डाउट आते हैं तो, या फिर डी एक्स ट्रेड पर अगर आपको वीडियो चाहिए तो उसके लिए आप नीचे कमेंट कर दो डी एक्स ट्रेड, मैं डी एक्स ट्रेड पर वीडियो बना दूंगा। और अगर आपको डीप डाइव जस्ट एक मिनट में सीखना है कैसे आपको फंडिंग चैलेंज पास करना हो, तो एक चैलेंज चला रखा है मैंने, शॉर्ट्स जाके चेकआउट करो, वहाँ पे आपको सब कुछ पता लग जाएगा। और इंस्टाग्राम पर अगर आपने फॉलो नहीं करा, फॉलो कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, सो that उन्हें पता लग सके कैसे प्रॉप फर्म पे उन्हें ट्रेड करना। उन्होंने प्रॉप फर्म तो ले लिया, चैलेंज तो खरीद लिया, बट जब तक ट्रेड ही नहीं करना आना होगा सही से, कैसे बाय सेल करना है, कैसे सब चीज़ें करनी है, शायद आप ट्रेडिंग नहीं कर सकते। So make sure you can share with all this friends जो प्रॉप फर्म पे ट्रेड करते हैं, जिन्हें C-Trader के बारे में नहीं पता, जिन्हें C-Trader के बारे में जानना है। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों।